अगर आपको हर तरह की मिक्स सब्जियाँ खाना बहुत ज़्यादा पसंद है तो आज मैं लेकर के आई हूँ poi Saag, आलू और कोहड़ा की mix sabji recipe. यह रेसिपी बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और खाने में उतना ही स्वादिष्ट होता है। तो रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन प्रेस करें और मेरे चैनल Sudha Kitchen Queen को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं हूँ सुधा, स्वागत है आपका मेरे किचन में। तो चलिए शुरू करते हैं। Poi Saag mix sabji बनाने के लिए हमें यहाँ पे लगेगा भुना हुआ जीरे का पाउडर। तो मैं यहाँ पे एक चम्मच के करीब में खड़ा जीरा ले ली हूँ। इन्हें हमें हल्का सा ड्राई रोस्ट करके हमें इसका ना फाइन पाउडर रेडी कर लेना है। तो इसका मैं एकदम से फाइन पाउडर रेडी कर लूँगी। तो यहाँ पे इस भुने हुए जीरे को ना हमें अच्छे से कूट के, मतलब इसका पाउडर बना के ना इसे एक साइड में रख देंगे। तो ये हो गया हमारा मसाला इस mix sabji recipe के लिए। इसके बाद हमें यहाँ पर एक कढ़ाई रख देनी है। कढ़ाई में हमें डाल देना है सरसों का तेल। तो इसमें हम ऐड करेंगे सरसों का तेल और तेल को हम गर्म होने देंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसके अंदर हमें डाल देना है पचफोरन। तो यहाँ पे मैं ले ली हूँ ये पचफोरन, ये देखिए पचफोरन को हमें तेल में डाल देना है। इसके बाद हमें इसमें लगेगा सूखी लाल मिर्ची, इन्हें भी मैं बीच से तोड़ के इस तरह से डाल दी हूँ। इसके बाद हमें यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के प्याज लगेंगे, इन्हें भी हम इसमें डाल देंगे और इन्हें हमें क्या करना है ना, अच्छे से पहले गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। तो इस प्याज को अच्छे से पहले गोल्डन ब्राउन कर लेते हैं, यानी कि ये जो फ़ोरन का इस्तेमाल किए हैं इसे हमें हल्का सा पका लेना है। तो प्याज अभी यहाँ पे पक रहा है तब तक हम इसमें ना कुछ हरी मिर्ची बीच से कट करके डाल देंगे। तो आपको जितना तीखा पसंद हो उसके अकॉर्डिंग आप इसमें हरी मिर्चों का इस्तेमाल करें। हरी मिर्चें भी डाल के इन्हें भी हम अच्छे से पका लेंगे। तो जैसे ही प्याज थोड़ा पक जाएगा इसमें हमें सब्जियां डाल देनी है। तो सब्जियों में यहाँ पे मैं ले ली हूँ ये आलू और कोहड़ा। तो कोहड़ा को हम इस तरह से कट कर लिए हैं, आलूओं को भी हम इस तरह से छोटा-छोटा कट कर लिए हैं। आलू और कोहड़ा दोनों को डाल के इन्हें हमें प्याज के साथ ना अच्छे से भून लेना है। यहाँ पे आप गैस के फ्लेम को हाई रखें। हाई फ्लेम पे इन सब्जियों को हमें अच्छे से भून लेंगे। तो मैं यहाँ पे ऐसे ही खुला छोड़ देती हूँ और इस सब्ज़ी को ना हाई फ्लेम पे अच्छे से भून लूँगी। तो ये देखिए आलू और जो कोहड़ा है ना अच्छे से भुन चुका है। इसके बाद हम इसमें poi Saag का जो डंठल है ना उस डंठल को हम इसमें ऐड कर देंगे। तो डंठल को भी डाल के गैस के फ्लेम को हाई ही रखेंगे। हाई हीट पे हमें यहाँ पे आलू, कोहड़ा और डंठल दोनों को ही अच्छे से भून लेना है। तो पाँच से दस मिनट का टाइम लेते हुए आप इस सब्ज़ी को अच्छे से भून लें। तो जैसे ही यहाँ पे ये डंठल, आलू और कोहड़ा अच्छे से भुन जाएगा ना, थोड़ा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, उसके बाद हम इसमें ये poi Saag डाल देंगे। तो poi Saag के पत्तों को अलग करके मैं इस तरह से कट कर ली हूँ, धो के रेडी की हूँ। यहाँ पे हम इस साग को डाल के फ़िलहाल हम इन्हें मिक्स नहीं करेंगे, हम जस्ट इन्हें ऐसे ही डाल के इसे थोड़ा सा इस तरह से अंदर की तरफ चाप देंगे। और इसके बाद हम क्या करेंगे ना, ढक्कन को लगा देंगे और यहाँ पे गैस के फ्लेम को आप हाई रखें, मतलब मीडियम भी कर दें।
इसके बाद थोड़ी देर बाद ना हम ढक्कन को हटाएंगे, ये देखिए, और ढक्कन को हटा के इसके बाद हम इससे ना अच्छे से मिक्स करेंगे। तो उससे क्या होगी ना, साग की तो एक क्वांटिटी थोड़ी सी कम हो जाएगी, साग हमारा थोड़ा नर्म हो जाएगा और ये सारी सब्जियों में अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हमें बस हल्दी का पाउडर और अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल देना है। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डालें, हल्दी डालें और हमने जो स्टार्टिंग में जीरा भून के रेडी किए थे ना, भुना हुआ जीरे का पाउडर, तो वो जीरा का पाउडर हम इसमें ऐड कर देंगे। इसके बाद सब्ज़ी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन्हें अच्छे से पूरा मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद गैस के फ्लेम को लो रखें और लो फ्लेम पे इस सब्ज़ी को हमें ना एकदम धीमा आंच पे अच्छे से पका लेना है। उससे सब्जियां जो है ना अच्छे से कुक हो जाएंगी। तो यहाँ पे अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद मैं ढक्कन को लगा देती हूँ और इसी तरह से हम सब्जियों को पूरा अच्छे से ना कुक कर लेंगे। तो थोड़ी देर बाद हम ढक्कन को हटा लेते हैं और चलिए देख लेते हैं सब्जियों को। तो ये देखिए सब्ज़ी ने अपना पानी खुद ही यहाँ पे छोड़ दिया है इस तरह से, और ये हमारी जो सब्ज़ी है ना अच्छे से कुक हो गई है। सब्जियाँ यहाँ पे बन के तैयार हैं। अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा पानी ऐड करना चाहिए तो आप इसमें इस स्टेज में गर्म पानी ऐड करें। यहाँ पे सब्जियाँ अच्छे से कुक हो गई हैं, मैं इसमें और कुछ भी ऐड नहीं करूँगी। ये हमारी सुपर टेस्टी जो मिक्स सब्ज़ी है ना poi Saag वाली, ये बन के तैयार है। रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन प्रेस करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.